किसान भाइयों नमस्कार। जैसा कि आपको मालूम है किसान भाइयों, आज ज़्यादा मेहनत होगी थोड़ी सी। आप देख सकते हैं मेरे पीछे जो है गेहूँ का जो गन्ना है, गेहूँ की फ़सल के बाद में गन्ना बुआई करी थी तो उसमें थोड़ी सी दिक्कत आ गई थी। अब हमने उसमें खाद की डोज लगाई। इधर हमारा तेरह दो सौ पैंतीस बीज खड़ा हुआ है, काफ़ी अच्छा गन्ना खड़ा है, देख लो आपके सामने है। और इधर जो अपना है अड़तीस है, जो अपना बयालीस इंच पे है। ये गड़बड़ यहाँ ये होगी, अब हमें दिक्कत का सामना करना पड़ रहा, क्योंकि कल हमने इसमें डोज लगाई थी, लास्ट डोज जो बच रही थी इसकी मिट्टी चढ़ाने पर लगानी थी, वो हम लगा नहीं पाए थे, तो हमने कल इसमें लगा दी। तीन चार चीज़ मिला के इसमें डाल दी, यूरिया, डाई रामबाण, थोड़ा सा फिप्रोनिल किलो बीघे के हिसाब से, और यारा का वो कैल्शियम का इसका कट्टा रखा था नाइट्रा बोर्ग वाला, वो हमने लगा दिया इसमें। अब भाइयों सबसे ज़्यादा समस्या ये आ गई कि पैंतीस में अगर हम ज़्यादा खुराक देंगे तो इस ये इतना हाइब्रिड बीज है, कुछ भाई क्या गलती करते हैं कि इसमें ज़्यादा डोज लगाते हैं, तो इसमें जो है इसकी आँखें जो होती हैं, जैसे ये देख लो आप, इसकी आँखें जो हैं उगलमा हैं, जहाँ पे मेरा हाथ है ये देख लो, ये ज़्यादा एकदम इसमें फुटाव होने का डर रहता है। अगर हम इसके साथ का पानी इसमें निकाल देंगे तो क्या होगा कि ये इसका पानी डोज का सारा इधर आ जाएगा, ये घूम जाएगा, मतलब ये खेत मिक्स हो जाएगा। तो अब हमने इसमें पिछली बार हमने नहीं डोल लगाई थी शुरू शुरू में, कुछ बारिश पड़ती रही, कुछ समय भी ऐसा ही था, तो आज मुझे इसमें पानी में ही मेहनत करनी पड़ रही, क्योंकि इस तरफ तो हमने कल डोज लगा दी थी। ये देखो पीछे पीछे पानी आ रहा है, और ये बाईस खूड़ इधर तेरह दो सौ पैंतीस के हैं, और इस तरफ सारा परे तक अड़तीस है। उसमें भी बीच के डोल हमारे हमने क्यारे बना रखे, क्योंकि दो दिन से बिजली बहुत हैरान कर रही ट्यूबवेल, तो ज़्यादा पानी आने की वजह से अगर हवा चलेगी, जैसे पछुआ हवा चल रही है, तो गन्ना ढह जाएगा, कोई फ़ायदा नहीं उसका ढहने से, वो उसमें नुकसान है। और इसमें एक फ़ायदा और है, एक तो क्यारे छोटे होगा, अगली साल पेडी रहेगी, उसमें भी हमें बेनिफिट मिलेगा। और दूसरा जो खेत हम में हम अड़तीस मिनट खुराक चाहिए, वो पैंतीस को खुराक नहीं चाहिए। तो भाइयों इस चीज़ का ध्यान रखें कि अगर आप अड़तीस में और कहीं भी मिक्स बो रहे हैं तो आप पैंतीस का पानी प्योर रखें और अड़तीस में जो है चाहे खुराक कैसी भी लगा दें, अड़तीस झेल लेता है, पैंतीस को थोड़ी सी दिक्कत आती है, क्योंकि इतना हाइब्रिड बीज है, इसकी बढ़वार बहुत ज़्यादा है, नहीं तो इसमें फुटाव होगा। आप फिर कहोगे भाइयों ये तो बिया गया, तो भाइयों ये अर्ली डोज है लेता है, ये बिल्कुल फालतू लागत नहीं लेता। अगर आप इसे अर्ली डोज में ले जाओगे तो बीज जो है फूस हो जाएगा, बिल्कुल सण हो जाएगा। अब आप थोड़े दिन बाद देखिए, जैसा अक्टूबर नवंबर हो जाएगा, अक्टूबर तो आप चल गया, नवंबर में देखोगे ठंड पड़नी शुरू हो जाएगी, तो अड़तीस तो धीरे धीरे डाउन हो जाएगा, लेकिन पैंतीस जो है अपना चलता रहेगा। ये इस बीज की एक बहुत ही शानदार बात लगी। और दोस्तों जैसा मेहनत कर रहे हैं, वीडियो देखकर कैसा लगा लाइक शेयर कर देना। नमस्कार।